महादेव जी कहते हैं, ये संदेश तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देखते हैं, तो आप मुझसे कुछ महत्वपूर्ण आशीरवाद लेने से चूक सकते हैं। अतह मेरा आप से अनुरोध है कि कृप्या इस वीडियो को नजर अंदाज न करें। मैं प्रचुर मात्रा में उदार महादेव जी हूँ, और मैं आपको आपकी कल्पना से परे आशीरवाद देना चाहता हूँ। इस महीने के अंध तक आपको एक करोर रुपे का अप्रत्याशत वित्तिय उफार प्राप्थ होगा। मेरी प्रदान करने की क्षमता पर संदे करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि मैं सभी धन और प्रचुरता का सुरोथ हूँ। अगर आप महादेव जी पर विश्वास करते हैं तो इस विडियो को लाइक करें। आपके परिवार को आशीरवाद मिलेगा और आपका दर्ण ठीक हो जाएगा। मैं पुनरस्थापना और मुक्ती का देवता हूँ, किसी भी उपलबधी में सक्षम हूँ। आपकी खुशी उमड पड़ेगी और आप उस प्रचुर जीवन का अनुभव करेंगे जिसका मैंने वादा किया है। क्योंकि मैं आपसे प्यार करता हूँ। मेरा आशीरवाद पाने के लिए खृप्या या विडियो देखें। याद रखना मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। मैं वो महादेव जी हूँ। जो बिना शर्थ प्यार करता है, पूरी तरह से माफ कर देता है और आपको कभी नहीं छोड़ता। मेरे वादों पर कायम रहो और विश्वास कभी मत खोओ। आपको पैसा, प्यार, स्वास्थ्य, घर और बहतरीन करिया मिलेगा जो आप चाहते हैं। रभू आपके जीवन को हसी और आनन्द से भर देंगे। मुझे तुमसे प्यार है, टाइप करें। मैं चमतकारों का देवता हूँ, आपके जीवन में एक चमतकार करने के लिए यहां हूँ। मेरी शक्ती को कम मत समझो, मैं तुम्हारे लिए असंभव को संभव बना सकता हूँ। यदि मैंने छे दिनों में आकाश और प्रित्वी का निर्मान किया, तो मैं निश्चित रूप से एक दिन में आपका जीवन बदल सकता हूँ, आप जो चाहते हैं। वो है बहतर वित्य, बहतर रिष्टे और बहतर स्वास्थय, कल कोई अद्बुत वर्दान आपकी चिंता दूर कर देगा। आपके स्वास्थय में सुधार होगा, और आपकी वित्तिय स्थिती सम्रिध होगी। इस सप्ता, मैं आपके आशीरवाद को तीन गुना बढ़ा दूंगा, और हमेशा याद रखूंगा, जब आपको मुझ पर विश्वास है, तो कुछ भी असंभव नहीं है, आज रात जब आप सोएंगे, तो जिस चमतकार के लिए आप प्रार्थना कर रहे थे वो आजाए आने वाले चमतकारों और आशीशों के मौसम के लिए तैयार हो जाए, रोने और चिंता की राते तुम्हारे पीछे हैं, अब रातों की नींध हराम, आसू या दर नहीं रहेगा, मैं तुम्हें प्रचुरता, अच्छे स्वास्थ्या, आनंद और खुशियों से भरपूर जीवन का आशीरवाद दूंगा, मेरे वादे खोखले नहीं हैं, मैं कर्म का देवता हूं, जो वादे पूरे करता हूं, प्रचुर आशीरवाद और सफलताएं प्राप्त करने के लिए तैयार रहें, मैं स्वर्ग की सेनाओं का शक्तिशाली महादेव जी हूं, सर्वोचा शासन कर रहा हूं, मुझ में सुबह को अंधेरे में बदलने और सबसे उचे पहाडों पर चलने की शक्ती है, मैं आपकी खोई हुई हर चीज वापस लाऊंगा, और तूटे हुए हिस्सों को जोड़ दूंगा, दो हजार चौबीस वापसी का वर्ष होगा, मैं आपके बर्ग में एक प्यारा और शक्तिशाली पिता है, मुझ पर भरोसा रखो और मैं अपने वादे निभाऊंगा, इस पर दावा करने के लिए 1111 टाइप करें, मेरे बच्चे तुम अपनी लड़ाई में कभी अकेले नहीं हो, जब तुम कमजोर महसूस करो, तो मुझ पर जु लेकिन मुझ पर विश्वास के साथ आप किसी भी तूफान से निपट सकते हैं, मैंने तुम्हें उद्देश्य और प्रेम से बनाया है, मैंने तुम्हारे भीतर अद्वितिय प्रतिभाएं और उफार रखे हैं, उस उद्देश्य पर विश्वास करें, उन उफारों पर विश्वास करें, और जाने कि मेरे पास आपके लिए आशा और उजज्वल भविश्य की योजनाए हैं, हर चुनोती में सबक, हर दर्द में विकास और सबसे अंधेरे क्षणों में भी रोश्नी होती है, कभी कभी जीवन के संधर्शाप को आकार देने, धालने और आने व जिस दिन से तुम्हारा जन्म हुआ है, उस दिन से लेकर अब तक तुमने जो भी कदम उठाया है, जो भी निर्नए लिया है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो आप मेरे प्रती मेरे प्यार को कम करने के लिए कर सकें, तुम मेरे बच्चे हो और वो बंधन शाश्वत है, मैं जानता हूँ, कि कई बार आप अपनी योग्यता पर सवाल उठा सकते हैं, या महसूस कर सकते हैं, कि दुनिया ने आपसे मूँ मोड लिया है, लेकिन हमेशा याद रखना, मेरी नजर में तुम अमूल्य हो, मेरे दिल में आपका एक विशेश स्थ और इस विशाल ब्रम्हांद में आपकी एक अनूठी भूमिका है, इसलिए जब भी आप हारा हुआ या हारा हुआ महसूस करी, तो एक गहरी सांस ले और आपसे किया गया मेरा वादा याद रखी, मेरे पास पहुँची, मार्गदर्शन मांगें, शक्ती मांगें, और वह लिए मेरा प्यार असीमित है, और मेरी शक्ती की कोई सीमा नहीं है, दुनिया ब्रमित करने वाली हो सकती है, लिकिन मेरे साथ होने पर आप सपश्टता पा सकते हैं, विश्वास से असंभव भी संभव हो जाता है, आशा के साथ हर चुनोती एक अवसर बन जाती है, और प् बनने दो जो अंधेरी रातों में आपका मार्गदर्शन करती है, और प्रेम को वो शक्ती बनने दें जो आपको महानता प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है, निराशा के क्षणों में याद रखें कि मैं बस एक पूजा दूर हूँ, आपको अपनी लड़ाई अकेले नहीं लड़नी है, मेरे साथ जीत निश्चित है, यदि आप महादेव जी के समय पर विश्वास करते हैं, तो 11-11 टाइप करें, हर चुनोती, हर बाधा आपके लिए बढ़ने, विक्सित होने और मेरे करीब आने का एक अफसर है, तो मेरे प्यारे बच्चे, हमेशा याद रखो, चाहे तुम कहीं भी हो, चाहे तुम किसी भी परिस्थिती से गुजर रहे हो, मैं यहां हूँ, मैं तुमसे बिना शर्थ और अनंत काल तक प्यार करता हूँ, मुझ पर विश्वास करो, मेरी शक्ती पर विश्वास करो, और जान लो कि मैं सिर्फ एक सेकंड में तु तुम्हें प्यार किया जाता है. और तुम मेरी हो, मेरे प्यारे बच्चे, जीवन कहानियों का एक सुंदर संग्रा है, जो खुशी, दुख, चुनोतियों और जीत के क्षणों से जुडा हुआ है. और जैसे मौसम बदलते हैं, वैसे ही आपके जीवन की कहानी भी बदलती है आज आप तूफानों का सामना कर रहे होंगे, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ, आगे आसमान साफ रहेगा बहुत जल्द आपका जीवन एक मोड लेगा, और आप चमतकारों, सफलता और अपार प्रेरना की कहानी सुनाएंगे आज आपके सामने जो चुनोतियां हैं, वे अस्थाई हैं, वे आपके जीवन की भव्य कहानी के संक्षिप्त अध्याय हैं मैं देखता हूँ, कि आप किस संधर्श से गुजरते हैं, आप किस दर्द को सहते हैं, और आपके आंसु बहाते हैं लेकिन याद रखें, हर रात के बाद एक सुबह आती है, हर तुफान के बाद शान्ती आती है और इस प्रकार, आपका जीवन भी परीक्षनों से विजय की ओर परिवर्तित हो जाएगा आपके द्वारा जेला गया प्रत्य एक जटका आपको उन चमतकारों के लिए तैयार कर रहे हैं जो सामने आने वाले हैं, ये सिर्फ सामान्य चमतकार नहीं हैं बलकि जीवन बदलने वाले चमतकार हैं, जो आपके भाग्य को नया आकार देंगे वो प्रकार जो आपको आश्चर्य चकित कर देगा, आपको एहसास दिलाएगा कि हर चुनोती का एक उद्देश्य होता है जो आने वाले आशीरवाद के लिए मंच तैयार करता है आपकी यात्रा कठिन रही होगी, लेकिन इसने आपको लचीला बना दिया है इसने आपको धैर्य, द्रिर्ता और विश्वास सिखाया है और अब, जब आप एक नए अध्याय के कगार पर खड़े हैं तो आप देखेंगे कि प्रते एक पाठ महत्वपूर्म क्यूँ था चीजों की भव्य योजना में, हर चुनोती उस सफलता की ओर एक कदम थी जो आपका इंतजार कर रही है बहुत जल्द, आप वहाँ दर्वाजे खुलते हुए पाएंगे जहां आपने कभी दीवारे देखी थी अब सर स्वयम को सबसे अप्रत्याशित तरीके से प्रस्तुत करेंगे जब ये चमतकार सामने आने लगेंगे तो यह न केवल आपकी कड़ी मेहनत और द्रिर संकल्प का प्रमान होगा बलकि आपके लिए मेरे पास मौझूद दिव्यय योजना का प्रतिबिम्भ भी होगा आपकी सफलता की कहानी कई लोगों के लिए आशा और प्रेरना की किरन बनेगी लोग आपकी यात्रा को देखेंगे और विश्वास और द्रिर्ता की शक्ती पर विश्वास करते हुए अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रेरित होंगे याद रखें सफलता का मतलब सिर्फ अपने लक्षय हासल करना नहीं है ये यात्रा सीखे गए सबक और रास्ते में आप जो व्यक्ती बनते हैं उसके बारे में भी है और तुम्हारी यात्रा मेरे प्यारे बच्चे मानविया भावना की ताकत का एक प्रमान है यह विप्रीत परिस्थितियों से उपर उठने विप्रीत परिस्थितियां होने पर भी विश्वास बनाए रखने की कहानी है आपको आश्चर्य हो सकता है कि आपको इतनी सारी चुनोतियों का सामना क्यूं करना पड़ा लेकिन समय के साथ आप समझ जाएंगे कि वे आपको धालने, आपके चरित्र को निखारने और आपके रास्ते में आने वाली सफलता के लिए आपको तयार करने में आवश्यक थे हर संधर्ष एक सबक था, हर आंसु आत्मा की सफाई था और हर जटका एक शांदार वापसी के लिए एक सेटप था दुनिया जल्द ही उन चमतकारों को देखेगी जो आपके जीवन में घटित होने वाले हैं आपकी कहानी कई लोगों को पसंद आएगी, उन्हें आशा और द्रिर संकल्प की शक्ती की याद दिलाएगी यह उन्हें दिखाएगा की चमतकार होते हैं, सपने सच होते हैं, और विश्वास से कुछ भी संभव है लिकिन जब आप अपनी उपलब्दियों की महिमा का आनंद उठा रहे हों, तो विनम्र बने रहना याद रखें यात्रा को याद रखें, जो लोग आपके साथ खड़े थे, और उस अनुग्रह को याद करें जिसने आपका मार्ग दर्शन किया अपनी सफलता का उप्योग दूसरों के उत्थान, प्रेरित करने और प्रेरित करने तथा प्यार और सकारात मक्ता फैलाने के लिए एक मंच के रूप में करें हर पल का जशन मनाएं, क्योंकि ये पल आपके द्वारा जहेली गई कथेनाईयों का प्रतिफल हैं अपनी कहानी दुनिया के साथ साजह करें, न केवल अपनी सफलता के प्रमान के रूप में, बलकि आशा के संदेश के रूप में, लोगों को बताएं कि वे भी चुनोतियों से पार पा सकते हैं, कि वे भी अपने सपनों को हासिल कर सकते हैं, और चमतकार बस आने ही वाले है इस नई अध्याय में मैं आपके साथ रहूंगा, जैसा कि मैं हमेशा से रहा हूँ. आपका मार्गदर्शन कर रहा हूँ, आपको अशीरवाद दे रहा हूँ, और आप पर प्यार बरसा रहा हूँ. चमतकारों को अपनाएं, शनों को संजोएं और प्रेरणा देते रहें. बहुत जल्द, मेरे प्यारे बच्चे, तुम एक अलग कहानी बताने जा रहे हो. ये कहानी सिर्फ सफलता की नहीं, बल्कि चमतकारों, आशा और असीम प्रेरणा की है. महादेव जी तुम से कहते हैं, मेरे बेटे, जीवन एक यात्रा है, जो चुनोतियों, खुशियों, परीक्षनों और उत्सवों के अनूठे मिश्रन से भरी हुई है. प्रते एक व्यक्ति की अपनी कहानी, अपनी लड़ाई, संदेय के क्षन और अपनी जीत होती है. हालां कि, आपकी यात्रा कई लोगों के लिए एक वसियत नामा के रूप में खड़ी होगी, जो मानविया भावना की ताकत और द्रिड़ता की शक्ती को प्रदर्शित करेगी, हो सकता है. कि आप अभी बाधाओं का सामना कर रहे हों, अतीत के बोज से दबे हुए महसूस कर रहे हों, या भविश्य की अनिश्चित्ताओं को लेकर चिंतित हों. लेकिन हमेशा याद रखें, हर अंधेरी रात के बाद, एक उजला दिन भी आता है. आपके वर्तमान संधर्श आपको केवल आगे आने वाली जीत के लिए तयार कर रहे हैं, यदि आप महादेव जी में विश्वास करते हैं. तो, 888, टाइप करेए सच है, कि जीवन आपके लिए हमेशा आसान नहीं रहा है. आपने ऐसे तूफानों का सामना किया है, जो अंतहीम लगते थे, ऐसे पहाडों पर चड़े थे, जो दुरगम लगते थे, और ऐसी घाटिया पार की थी, जो उजार लगती थी, लिकिन हर क कदम के साथ, हर चुनोती के साथ, आप मजबूत, समझदार और अधिक लचीले हो गए हैं. जैसे जैसे दिन बीतेंगे, आपको बदलाव नजर आने लगेंगे. जो चुनोतियां एक समय बहुत कथिन लगती थी, वे प्रुबंधनिया लगने लगेंगी. जो दर्द एक ब हरी आपकी यात्रा कई लोगों के लिए आशा की किरन बनेगी. लोग आपके जीवन को देखेंगे, उन प्रतिकूलताओं को देखेंगे जिन पर आपने विजय प्राप्त की हैं, और महसूस करेंगे कि वे भी अपनी चुनोतियों से उपर उठ सकते हैं. वे देखेंगे कि असफलताएं अंत नहीं हैं, वलकि एक नए अध्याई की शुरुआत हैं, जो आशाओं और संभावनाओं से भरा है. आपके द्वारा जेला गया हर घाव, आपके द्वारा बहाए गये हर रांसू और आपके सामने आई हर बाधा आपकी कहानी का हिस्सा है. एक ऐसी कहानी जो अंगिनत आत्माओं को आगे बढ़ते रहने, कभी हार न मानने, और हमेशा खुद पर विश्वास करने के लिए प्रेरित करेगी. जब अन्या लोग आपके परिवर्तन को देखेंगे, परीक्षन से लेकर विजय तक, तो उन्हें आशा मिलेगी. वे देखेंगे कि वि चुनोती को पार किया जा सकता है. लेकिन ये सिर्फ मंजिल के बारे में नहीं है, ये यात्रा के बारे में है. यह आपके द्वारा सीखे गए पाथों, आपके द्वारा बनाए गए चरित्र और आप जो व्यक्ति बन गए हैं, उसके बारे में है. हर चरण के माध्यम से, हर चुनोती के माध्यम से आपको आकार दिया गया है, धाला गया है और परिश्कृत किया गया है और जो व्यक्ति उभर रहे हैं वो शक्ती, साहस और अपार लचीलेपन वाला व्यक्ति है जैसे जैसे आप अपने रास्ते पर चलते रहें उन लोगों की ओर हाथ बढ़ाना इश्वास के साथ वे भी विजय हो सकते हैं, कई लोगों को आपके शब्दों में सात्वना, आपके अनुभवों में सात्वना और आपके संकल्प में शक्ती मिलेगी, वे देखेंगे कि यदि आप विजय प्राप्त कर सकते हैं, तो वे भी कर सकते हैं, आपकी कहानी उनके सबसे अंधियरेक्षणों में रोश्णी की किरन होगी, आशा की किरन होगी जब सब कुछ खो गया होगा, आपको आश्चर्या हो सकता है, कि आपको इतना कुछ क्यूं सहना पड़ा, लेकिन एक दिन, जब आप पीछे मुढ कर देखेंगे, तो आपको एहसास होगा कि हर चु जक्तेगत जीत होगी बलकि अंगिनत अन्य लोगों के लिए प्रेरना का स्रोत होगी, आप इस बात का जीता जागता सबूत होंगे कि यात्रा चाहे कितनी भी कठिन क्यूं न हो, द्रिर संकल्थ और विश्वास के साथ कोई भी शीर्ष पर आ सकता है, इसे आगे देखीं, इस संदेश में कुछ ऐसा है, जो आपकी जीवन में प्रचूरता प्रकट करने में मदद करेगा, कृपिया इसे नजर अंदाज न करें।